हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों एक कहानी जिसका नाम था नेक्टर इन अ साइवे, जिसे लिखा था कमला मार्तंडे ने। कमला मार्तंडे ने बेसिकली इसमें दोस्तों एक स्टोरी दिखाई है जिसकी हीरोइन है रुक्मिणी। रुक्मिणी जो होती है दोस्तों, उसके साथ क्या बीतता है, उसके हस्बैंड कौन होते हैं और उनकी बच्चे कितने होते हैं, ये सब की कहानी है। ये एक सच्ची घटना की कहानी है जिसे कमला मार्तंडे ने दिखाया है। कमला मार्तंडे की यह पहली बुक थी दोस्तों जो पब्लिश हुई थी। उन्होंने दो बुक और लिखी थी पर पब्लिश इसे सबसे पहले कराया था। तो आइए दोस्तों हम कमला मार्तंडे के बारे में ही जानते हैं। कमला मार्तंडे का जन्म हुआ दोस्तों 1 जनवरी 1924 मैसूर में। यह इंडिया की रहने वाली थी और इनकी मृत्यु हो गई 16 मई 2004 में लंदन में, यूके में। यह इंडियन राइटर थी, पर जब ये शादी की तब ये विदेश चली गई, इसलिए वो वहाँ की नॉवलिस्ट और जर्नलिस्ट भी बनी। पर इन्होंने इंडिया की स्टोरीज़ और इंडिया को कभी नहीं भूला। ये बीच-बीच में आया करती थी इंडिया और यहाँ के दुख दर्द की जो सच्ची घटनाएँ थी उसे अपने नॉवल में डालती थी और जन एज अ जर्नलिस्ट उस चीज़ को उजागर भी करती थी कि इंडिया में क्या चीज़ की कमी है। और लास्ट ही दोस्तों इस नॉवेल को उन्होंने 1954 में लिखा जिसका नाम था नेक्टर इन अ सेवेंस। तो आइए दोस्तों नेक्टर इन द सेवेंस की हिंदी भी आपको बता देते हैं, छलनी में अमृत। तो आइए दोस्तों सबसे पहले हम नैरेटर यानी कि मेन कैरेक्टर से मिलते हैं। मेन कैरेक्टर इसमें रुक्मणी है दोस्तों। रुक्मणी जो होती है दोस्तों वो काफ़ी ईमानदार महिला होती है। इसका एक पति होता है और ये अपने लाइफ में काफ़ी ज़्यादा हँसी मतलब छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढती है और काफ़ी डिसअपियर होती है। यह अपने लविंग नेचर्स को भी नहीं छोड़ती। ये ज़्यादा ब्यूटीफुल तो नहीं होती पर इसका एक काम था किसानी का, वो अपना करती थी और अपनी ज़मीन से काफ़ी ज़्यादा मोहब्बत करती थी क्योंकि वही उसका रोजी रोटी चला रहा था। बचपन से इसे पढ़ने का भी उतना ही शौक़ था दोस्तों, तो इसके पिता ने इसे काफ़ी ज़्यादा पढ़ाया और काफ़ी ज़्यादा स्टोरीज़ भी सुनाई और यही चीज़ उसने एज अ लेगेसी अपने बच्चों को भी ट्रांसफ़र किया, यानी कि रुक्मणी के बच्चों को भी रुक्मणी ने पढ़ाया लिखाया उसके पिता की तरह, जैसे उसके पिता ने रुक्मणी को पढ़ाया वैसे रुक्मणी ने अपने बच्चों को पढ़ाया और काफ़ी ज़्यादा अच्छी अच्छी कहानियाँ और सीख भी दी। रुक्मणी को बचपन से ही दोस्तों गरीबी का सामना करना पड़ा, इसलिए वो काफ़ी ज़्यादा थ्रिफ्टी यानी कि कंजूस भी थी। इसके बाद हम दोस्तों देखेंगे उस डॉक्टर के बारे में दोस्तों जिसने रुक्मणी की काफ़ी ज़्यादा मदद की। यहाँ हम उसके हस्बैंड के बारे में इसलिए नहीं जान रहे हैं क्योंकि वो उसके लाइफ में उस डॉक्टर की ज़्यादा इम्पोर्टेंस थी दोस्तों, क्योंकि उसने काफ़ी बार उसकी मदद की। तो आइए दोस्तों उस डॉक्टर के बारे में जानते हैं जिसका नाम कैनी था। वह एक वाइट डॉक्टर था। इसने रुक्मणी की काफ़ी हेल्प की थी। यह शार्प लैंग्वेज में बोलता था, यानी कि काफ़ी कटा हुआ बोलता था, पर ये इंडिया के पॉवर्टी फैमिलीज़ की काफ़ी ज़्यादा मदद करता था। तो स्टोरी की शुरुआत होती है दोस्तों, रुक्मणी को दिखाया जाता है दोस्तों। रुक्मणी जो होती है वो अभी तो अधेड़ उम्र की औरत हो चुकी है, पर वो याद करती है अपने बचपन की, यानी कि अपने लाइफ में बीते हुए हर एक पल को याद करने लगती है, क्योंकि उसके ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा दुख थी दोस्तों। तो वो सोचती है कि जब मैं अपने पिता के घर में पढ़ा लिखा करती थी तब मेरे पिता ने मेरी शादी एक नाथन नाम के पीजन से, यानी कि किसान से करा दी, जो कि ज़मीन से काफ़ी कम ज़मीन थे उसके पास, लेकिन मेरी शादी करवा दी उन्होंने। मैं सिर्फ बारह साल की थी। शादी के बाद एक साल के बाद तुरंत मेरी एक बेटी हुई जिसका नाम था ईरा। ईरा मेरी लाइफ में आ तो गई थी, पर उसके बाद मेरा कोई बच्चा ही नहीं हो रहा था छः सालों तक। मैं और नाथन काफ़ी ज़्यादा परेशान थे कि हमारा वारिस है ही नहीं कोई, मेरा एक भी बेटा नहीं था। और अब ईरा भी बड़ी होने लगी थी और इधर नाथन और उसकी वाइफ रुक्मणी काफ़ी ज़्यादा परेशान थे, पर नाथन उसे प्यार बहुत करता था। इसी बीच खबर आती है कि रुक्मणी के पापा उसे एक चिट्ठी भेजते हैं जिसमें लिखा होता है कि उसकी माँ काफ़ी ज़्यादा बीमार है, और तभी रुक्मणी वहाँ मिलने जाती है और वहाँ पे वो मिलती है इस डॉक्टर से जिसका नाम होता है कैनी, जिसके बारे में आपको बता चुका हूँ दोस्तों। यह डॉक्टर उसके बांझपन का इलाज करता है और इसके बाद रुक्मणी के छह बच्चे होते हैं और अब रुक्मणी का परिवार पूरा हो गया था, पर इतने सारे बच्चे थे कि खाना कम पड़ जाता था। तो दो बच्चों को, यानी कि दो बेटों को रुक्मणी ने काम पर भेजा, पर काम पे भेज भेजने पे ही वहाँ पे वो लोग क्या करते हैं, एक लीडर बन जाते हैं और स्ट्राइक कर देते हैं। तो इसमें अपोजिट हो जाता है कि सारों को रखा लिया जाता है, पर ये जो दो लीडर बन गए थे ना, तो लीडर का इन्हें खामियाजा भुगतना पड़ता है और यही दो लड़कों को वहाँ से निकाल दिया जाता है जो कि रुक्मणी के बच्चे थे। रुक्मणी को दोस्तों एक और भी चिंता थी। वह सोच रही थी कि मेरी जो बड़ी बेटी ईरा थी, जो सबसे पहले हो गई थी, वो अब काफ़ी बड़ी हो गई है और उसकी शादी का वक्त हो चुका है।
आगे दोस्तों, रुक्मणी काफ़ी मुश्किलों से ईरा की शादी करती है, क्योंकि उन साल उनके जो फसल थी उसे मॉनसून ने ख़राब कर दिया था, तो उनके पास कुछ भी पैसे बचे हुए थे। उसी में किसी तरह ईरा की शादी होती है और ईरा भी अपनी माँ की तरह उनका हालत हो जाता है, वो भी बांझपन का शिकार हो जाती है, इनफर्टिलिटी का। और इसी कारण ईरा का हस्बैंड उसे उसी मायके में छोड़ देता है। रुक्मणी तुरंत कैनी के पास जाती है, उस डॉक्टर के पास, और बोलती है कि मेरी बेटी का भी इलाज कर दो। पर तब तक काफ़ी लेट हो गई थी और ईरा के हस्बैंड ने नई शादी कर ली, वो रुका नहीं दोस्तों। और अब ईरा काफ़ी ज़्यादा दुखी में रहने लगी, क्योंकि वो उनके हस्बैंड ने दूसरी शादी कर ली और ईरा का अब कोई नहीं था। और तभी रुक्मणी प्रेग्नेंट होती है और कुंती नाम का उसका लास्ट बेटा होता है, जिसे ईरा अपना बच्चा मान करके, मतलब उसका भाई होता है पर अपना बच्चा मान के दोस्तों से इत, इतना प्यार करती है कि वो भूल जाती है अपने सारे दुखों को। और इधर मुश्किलों का पहाड़ फिर से रुक्मणी पे टूटता है। और इस साल भी रुक्मणी का जो अनाज था वो काफ़ी कम होता है, जिसके कारण वो साहूकार जो लैंड ओनर था, जिससे उन्होंने ज़मीन किराए पे ली थी, उसे सिर्फ उसका आधा ही चुका पाते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाते हैं। इसकी अब उसके घर में एक निवाला भी नहीं बचता है दोस्तों खाने का, और रुक्मणी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है। उसके बच्चे किसी तरह इधर उधर से कुछ भी मिल जाता तो वो खाकर गुजर बसर कर रहे थे। और इधर कुट्टी की भी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तब ईरा क्या करती है, अपने आप को बेच देती है, प्रोस्टिट्यूट बन जाती है और किसी तरह अपने जो भाई था जिसे वो बेटा मानती थी कुट्टी को खाना खिलाती है। पर वो काफ़ी ज़्यादा लेट हो जाती है और वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है वो बच्चा दोस्तों। इधर रुक्मणी के बाकी जो बच्चे थे, यानी कि एक बच्चे को कैनी कहीं किसी तरह काम में करवा देता है कि तुम काम करो और अपने फैमिली को खिलाओ। उनका जो चौथा बच्चा होता है वो एक भूचड़ खाने में काम करने लगता है, पर उस पर एक इल्ज़ाम लग जाता है कि उसने गाय की स्किन को चुराया है और उससे भी वहाँ से निकाल दिया जाता है। इसके बाद दोस्तों कहानी में यह दिखाया जाता है कि कैनी जो है वो अब अपने काम से उधर कहीं चला गया था और वो अब गायब हो चुका था इस स्टोरी से। और काफ़ी दिनों बाद पता चलता है कि कैनी जो डॉक्टर था वो अपने लिए और अपने गांव के लिए एक हॉस्पिटल बना रहा था, जिसमें वो इलाज करेगा और गरीब लोगों की मदद करेगा। जिसमें उसने कहा रुक्मणी को कि मैं सेल्वन यानी कि तुम्हारे एक बेटे को अपना असिस्टेंट बना लूँगा ताकि तुम्हारा गुजर बसर हो सके। यह सब देखकर गांव वाले काफ़ी जलने लगे थे दोस्तों कि एक डॉक्टर इसकी रुक्मणी की मदद इतना क्यों कर रहा है।
और तभी एक कुंती नाम की एक प्रोस्टिट्यूट ने यह फै-, फैला दिया कि जो रुक्मणी है और ये डॉक्टर है, इसका नाजायज़ संबंध है। तब रुक्मणी को काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता और वो खोज पड़ताल शुरू करती कि, कि उसने ऐसा क्यों कहा, और तभी पता चलता है कि कुंती एक प्रोस्टिट्यूट है और इसे इसका संबंध रुक्मणी के हस्बैंड से ही है। यहाँ तक कि नाथन उसके दो बच्चों का, कुट्टी के दो बच्चों का बाप भी है। अब इस बात को सामने आने पे नाथन उससे काफ़ी ज़्यादा माफ़ी माँगता है दोस्तों, तो वो उससे माफ़ कर देती है और कहती है कि मैं तुम, अ, तुमसे गुस्सा नहीं हूँ, पर अब ये ऐसा बिल्कुल मत करना। इसके बाद होता ये है दोस्तों कि नाथन जो है अब पचास साल का हो चुका है और उसे काफ़ी ज़्यादा फीवर भी आता है और वह अब काफ़ी कमज़ोर हो चुका है दोस्तों, क्योंकि वो पचास साल का हो गया और उसे गठिया भी हो चुका है। और इधर स्टोरी में दिखाया जाता है कि दोस्तों ईरा का भी एक बच्चा हो चुका है जो कि प्रोस्टिट्यूट से पैदा हुआ था कुट्टी को खिलाने के चक्कर में। और अब ये उस बच्चा जो है वो अल्बिनो है, यानी कि अपाहिज है दोस्तों, तो उसका भी ख्याल ईरा को रखना पड़ रहा है। अब नाथन जो है दोस्तों, उसमें एक खबर आती है कि तुम्हारे ज़मीन का जो है सौदा हो चुका है, क्योंकि वहाँ टैनरी बनेगी और टैनरी बनेगा तो तुम्हें यह जगह छोड़कर जाना होगा। और अब नाथन का हालत ये हो जाता है दोस्तों कि उसे दर दर भीख मांगना पड़ता है, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। और रुक्मणी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि उसे अपना घर भी छोड़कर जाना पड़ेगा। तीस साल से जिस घर में वो लोग रह रहे थे वो उसे अब छोड़कर जाना पड़ेगा। और वो लोग जाते हैं अपने बेटे मुर्गन के पास, जो कि शहर में रहा करता था। इधर ईरा अल्बिनो को भी पालने लगती है, जैसा कि आप पिक्चर में देख ही रहे हैं। वो पालने लगती है और उसे अडॉप्ट कर लेती है। आगे की कहानी बढ़ती है दोस्त। रुक्मणी और उसका हस्बैंड नाथन जब मुर्गन के घर की तलाश कर रहे होते हैं दोस्तों शहर में, तो वो उसका घर मिल नहीं पाता, इसलिए वो टेंपल में जाकर रुक जाते हैं। जब वो टेंपल में जाकर स्लिप करते हैं तो एक चोर उनका बंडल उठाकर भी ले जाता है और उसके बाद एक पुली नाम के व्यक्ति से उन्हें मदद लेने की ज़रूरत पड़ जाती है, जो कि एक भिखारी था। वो वहाँ कैनी के दोस्त के घर तक उन्हें पहुँचा देता है। कैनी के घर तक जब वो पहुँचते हैं दोस्तों, दोस्त के घर, तो वहाँ पता चलता है कि उनका बेटा अब वहाँ काम नहीं करता, वो तो एक कलेक्टर के यहाँ काम करता है। अब रुक्मणी और उसका हस्बैंड कलेक्टर के पास जाते हैं दोस्तों। अब कलेक्टर के पास जब जाते हैं तो वहाँ पता चलता है कि वहाँ पे सिर्फ उसकी डॉटर इन लॉ यानी कि उसकी बहू है, और बहू कहती है कि आपके बेटे ने तो मुझे भी छोड़ दिया माँ जी, और ये आपका पोता है जो कि अब काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है। यह सब देखकर रुक्मणी काफ़ी ज़्यादा रोने लगती है और कहती है नाथन से कि हम यहाँ रह नहीं सकते, यहाँ से चलो, हम अपनी बहू के घर में कब तक रहेंगे। फिर वो लोग वहाँ पे टेंपल पे जाते हैं दोस्तों और वहाँ खाना खाते हैं और वहीं रहने लगते हैं। वहाँ उन्हें फिर से पुली मिलता है और स्टोन तोड़ने में उनकी वहाँ नौकरी लगा देता है कि आपको यहाँ स्टोन तोड़ना है। ये सब देखकर रुक्मणी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है और एक दिन खिलौने लेकर आती है उसके बच्चों के लिए, पर वो सोचती है कि नाथन कहीं गुस्सा ना हो जाए, पर नाथन तो काफ़ी ज़्यादा बीमार था। अचानक खबर आती है दोस्त कि नाथन एक कीचड़ में फंस गया। वहाँ रुक्मणी दौड़ कर जाती है, पर वहाँ देखती है कि उसकी अंतिम साँसें चल रही थी और वहीं पे वो मर जाता है। नाथन अब मर चुका है दोस्तों, और रुक्मणी अपने बेटे सेल्वन के पास वापस आ जाती है और पुली को भी लेकर आ जाती है और अब वो लोग वहीं पे रहा करते थे। और यहीं पे यह स्टोरी ख़त्म होती है। आपको मेरी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।